दोस्तों स्वागत है आपका Tech Fingers यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि अगर आपके पास है Redmi K50i smartphone तो उसके लिए आपके लिए सबसे अच्छा बैक कवर कौन कौन से रहने वाले हैं। यहाँ पर बहुत ही मतलब अच्छे बैक कवर से यहाँ पर अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है, हो सकता है आगे जाके अवेलेबल हो जाए, लेकिन अभी जो अवेलेबल है उनमें से सबसे अच्छे बैक कवर्स कौन से रहने वाले हैं और जो जिसकी प्राइस भी अभी सही चल रही है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। ठीक है, इससे पहले कि वीडियो को स्टार्ट करें आप जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके सामने ये जो बैक कवर है ये एक सिलिकॉन बैक कवर है, जहां पर आपको जो मटेरियल देखने को मिलेगा वो सिलिकॉन बैक कवर देखने को मिलेगा और अंदर की तरफ आपको वेलवेट फैब्रिक देखने को मिलेगा, यानी कि जो फोन के बैक साइड है वो आपका जो है टच होगा फैब्रिक के साथ, क्योंकि इनर इस बैक कवर के इनर साइड में आपको फैब्रिक देखने को मिल जाता है, वेलवेट फैब्रिक। ठीक है, तो इसके अलावा अगर अपन इस बैक कवर की बात करें तो यहाँ पर ये एक फ्लेक्सिबल बैक कवर रहने वाला है, यानी कि स्मूथ बैक कवर है। स्मूथ बैक कवर में फ़ायदा ये रहता है कि आप जब भी इस फ़ोन को लेके घूमते हैं, अगर ये फ़ोन नीचे गिरता है तो इसके अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंप्रेस होने की पावर रहती है, जिस वजह से आपके फ़ोन के नीचे गिरने पर जो वाइब्रेशंस जनरेट होते हैं उसको ये कैंसिल कर सकता है और आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट करेगा। ठीक है, क्योंकि स्मूथ और सॉफ्ट जो बैक कवर्स होते हैं उनकी खास बात यही होती है कि ये जो बैक कवर्स होते हैं जब इस फ़ोन के साथ जब ये नीचे गिरते हैं तो जो वाइब्रेशन है उसमें कैंसिल कर देता है और उससे आपके फ़ोन को कोई दिक्कत आती नहीं है। ठीक है, एजेस पे कोई एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन नहीं दी गई है। ठीक है, साफ साफ हम यहाँ पे देख सकते हैं कि एजेस में हमें यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलती है। ठीक है, अब बात करें यहाँ पर कैमरा के यहाँ पे, तो आपको यहाँ पर 0.05 mm की यहाँ पर आपको हल्का सा बिट देखने को मिलता है, जिससे क्या होता है कि आपका जो कैमरा है वो कभी भी टेबल पे टच नहीं होगा, क्योंकि टेबल पे आपको हमेशा पता है कम, हमेशा थोड़ी मिट्टी तो रहती ही है, जो रेत के दाने हल्के फुल्के रहते हैं वो आपके कैमरे पे स्क्रैचेस ला सकते हैं। और ये सेम चीज़ आगे भी है कि मतलब अगर आप फ़ोन को उल्टा रखना पसंद करते हैं तो उस केस में भी आपके फ़ोन को ये प्रोटेक्ट करेगा। स्क्रीन पे जो गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन तो होता ही है, ठीक है, उसके ऊपर हम स्क्रीन गार्ड भी लगाते हैं, ग्लास का टेम्पर्ड ग्लास भी लगाते हैं, लेकिन फिर भी उस पर भी हम अगर स्क्रैचेस अगर आ जाए तो हम जो फोटोज वगैरह उसमें देखते हैं उसमें वो क्लैरिटी हमें फिर दिखती नहीं है। एक्चुअल में होती है पर हमें दिखती नहीं है। ठीक है, और गोरिल्ला ग्लास की भी अगर हम बात करें तो अगर आप उसके ऊपर कील से अगर आप घिसने की कोशिश करेंगे तो उस पर स्क्रैच नहीं बनेंगे, लेकिन अगर आप रेत के दाने उसके ऊपर घिसेंगे तो उसके स्क्रैच बन जाते हैं। ठीक है, ये उसकी कुछ रियलिटी होती है। हालांकि इसके पीछे का पूरा साइंस मैं इस वीडियो में बताने नहीं बैठूंगा, लेकिन फिर भी आपको ये चीज़ पता चलती है कि रेत के दानों से हमेशा बचा के रखना होता है, क्योंकि उसको उसमें इतनी पावर होती है कि वो गोरिल्ला ग्लास पे भी स्क्रैच कर सकते हैं। ठीक है, अब क्योंकि ये विड्थ होने की वजह से ये सारे इश्यूज यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे। अब अगर अंदर की बात करें, जैसा कि मैंने आपको कहा था वेलवेट फैब्रिक यहाँ पर अंदर हमें देखने को मिलता है, जिसका दूसरे बाहर से किसी को पता तो नहीं चलता है। और जैसा कि मैंने कहा था कि ये जो बैक कवर है नीचे गिरने पर आपको प्रोटेक्शन देता है, क्योंकि ये सॉफ्ट मटेरियल है तो ये जो थोड़ा सा जो है कंप्रेस होता है और इससे जो वाइब्रेशन जनरेट होता है वो कैंसिल हो जाता है। ठीक है गाइस, तो अब चलते हैं नेक्स्ट बैक कवर की तरफ।
हाँ, उससे पहले मैं आपको बताऊँ, ये कुछ और कलर्स में आपको देखने को मिलेगा, ब्लैक में, डार्क ग्रीन में और ग्रे कलर में, तीन कलर में आपको और देखने को मिलेगा ब्लू के अलावा, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और इसके बाद आता है ये वाला बैक कवर। अब गाइस देखने में बहुत ही सिंपल बैक कवर है और सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर है, आपको प्रोटेक्शन तो देगा ही और साथ में आपके फ़ोन के बैक साइड में जो भी कलर रहेगा उसको भी दिखाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फ़ोन का बैक साइड अगर मान लो हम अच्छा कलर उठाते हैं फ़ोन में तो उसका बैक साइड भी दिखना जरूरी होता है, नहीं तो फ़ोन के बैक साइड का तो कोई रोल है ही नहीं फिर तो इस चीज़ में। तो बैक कवर में अगर ट्रांसपेरेंट है तो हमें फ़ोन का बैक साइड देखने को मिल जाता है। और बात करें प्रोटेक्शन की, तो गाइज ये भी जो है एक बहुत ही शॉक प्रूफ बैक कवर है, जिससे वजह से नीचे गिरने से जो, जो वाइब्रेशन की मैंने पहले बात की थी वो इसमें भी नहीं होगा, क्योंकि ये भी सॉफ्ट है। और आ, इसकी ट्रांसपेरेंसी की अगर हम बात करें तो ट्रांसपेरेंसी है ज़रूर यहाँ पर, जब मैंने कहा था कि बैक साइड दिखेगा, लेकिन ये एक्चुअल में हमें यूँ कहना चाहिए कि ट्रांसलूसेंट बोलना चाहिए हमें इसको। और ट्रांसलूसेंट को हम प्रॉपरली ट्रांसलूसेंट नहीं कह सकते, क्योंकि ट्रांसलूसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है ये, ठीक है, तो सेमी ट्रांसपेरेंट कह सकते हैं हम इसको। तो अब यहाँ पर जो बैक कवर का जो बैक साइड का जो कलर हमें दिखता है वो हमें थोड़ा फेडेड दिखेगा, थोड़ा ब्लर दिखेगा, लेकिन जो भी फोन का कलर होगा हमें दिखेगा जरूर, ठीक है। अब प्रोटेक्शन की बात हो गई, और कैमरा के ऊपर जो हमें एजेस की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है वो भी यहाँ पर भी हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है, ठीक है। One point zero M M raise lips है यहाँ पर, जिस वजह से हमें यहाँ पर जो कैमरा है उस पर कोई स्क्रैचेस देखने को नहीं मिलेगा। टेबल पे जो रेत के दाने होते हैं उसके स्क्रैचेस यहाँ पर भी हमें देखने को नहीं मिलते, ठीक है। और बाकी जो कुछ भी हमें स्लॉट्स चाहिए होते हैं वो स्लॉट्स पे प्रॉपर कट्स है, जिस वजह से हमारे चार्जर आराम से हम इनपुट डाल सकते हैं इसके अंदर और कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी, ठीक है। तो जहाँ जहाँ हमें जो जो स्लॉट्स चाहिए सब कुछ यहाँ पर एक्सेसिबल रहेगा। तो और ये चीज़ जो है हमें डेप्थ की जो प्रोटेक्शन की बात की थी मैंने, जो कैमरा के डेप्थ, वो आगे की साइड भी देखने को मिलेगा, तो आगे भी स्क्रैचेस हमें देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो कुल मिला के जो बैक कवर है इसकी प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छी रहने वाली है और इसकी जो प्राइस है वो सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ है और फर्स्ट वाले बैक कवर की three four three forty nine rupees की प्राइस थी। अब क्योंकि ये जो बैक कवर है एक तो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ठीक है, इसकी वजह से इसकी प्राइस थोड़ी कम है और ये वाला जो है ट्रांसपेरेंट भी है और आपके फ़ोन को एक बहुत बहुत ही बढ़िया लुक यहाँ प्रोवाइड करवाता है और इस वजह से इसकी जो प्राइस है वो सेवन हंड्रेड रुपीज़ है। अब आते हैं नेक्स्ट बैक कवर की तरफ। ये हमेशा से मेरा फेवरेट रहा है, जब भी हम बात करते हैं हमें प्रोटेक्शन भी अगर चाहिए और ट्रांसपेरेंसी भी चाहिए, प्रॉपर ट्रांसपेरेंट, ठीक है, यहाँ पर प्रॉपर ट्रांसपेरेंट प्रॉपर ट्रांसपेरेंट जो बैक कवर्स होते हैं उनकी प्राइस थोड़ी सी कम भी रहती है, ठीक है। जो ट्रांसलूसेंट होते हैं उनकी प्राइस थोड़ी ज़्यादा रहती है क्योंकि वो एक अलग ही लुक प्रोवाइड करवाता है। यहाँ पर प्रॉपर जो एक्चुअल लुक होता है फोन के बैक साइड का वो यहाँ पर दिखाता है हमें। तो अब यहाँ पर है क्या, एक्चुअल में ये है, हमें एक तरह से यहाँ पर जो प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, चारों तरफ जो ब्लैक एरिया है ये रबर है, ठीक है। अब चारों एजेस आप देख सकते हो थोड़े से बाहर निकल रहे हैं। अब इससे होगा ये कि बिल्कुल भी एक परसेंट भी चांस नहीं है कि आपके फ़ोन जब नीचे गिरे तो टूटे, क्योंकि यहाँ पर आपको एयर बैग प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। जो एरिया यहाँ पर इस बैक कवर में बाहर निकला हुआ आपको दिख रहा है वो होलो एरिया है। होलो एरिया मतलब अंदर कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो वो आराम से नीचे दब जाएगा, जब भी फोन नीचे गिरेगा तो आराम से नीचे दब जाएगा। और फोन के बारे में आपको एक बात बता दूं, जब भी नीचे गिरता है हमेशा एजेस पहले नीचे टकराता है। ऐसा नहीं है कि सीधा फ्लैट टकरा जाए, नहीं, हमेशा एजेस ही पहले नीचे टकराते हैं। और एजेस पे जो वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं वो ये होलो एरिया जो है एयर बैग की तरह काम कर कर उस वाइब्रेशन को पूरी तरीके से कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। तो ये फायदा आपको इस बैक कवर देखने को मिलता है। और ट्रांसपेरेंट तो है ही, और जो कैमरा के ऊपर जो थिक एजेस की मैं कहता हूँ हमेशा थोड़ा सा एज यहाँ पर एक्स्ट्रा मिलता है, तो वो भी यहाँ पर भी मिलेगा, तो स्क्रैचेस नहीं होंगे। और इतना भी बड़ा एज नहीं है कि फ्लैश टकरा के कैमरा के फोटो को ही ब्लर कर दे, इतना भी नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और इसकी प्राइस 259 अभी तक के जितने बैक कवर है उसमें से ये बेस्ट है, मेरे ख्याल से तो ये बेस्ट ही है, क्योंकि मैंने इसको एक्चुअल में यूज़ किया हुआ है और मुझे काफ़ी सही लगा। मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर कंप्लीट ट्रांसपेरेंट हो तो मुझे और ज़्यादा खुशी होगी, ठीक है। सेमी ट्रांसपेरेंट में क्या रहता है कि हमें जो कलर और जो प्रिंट रहता है पीछे फॉर बैक वो प्रॉपर नहीं दिखता है, यहाँ पे हमें प्रॉपर देखने को मिलता है, लेकिन वो एक अलग लुक क्रिएट करता है और ये एक अलग लुक क्रिएट करता है। तो मतलब अपनी अपनी पसंद होती है कुल मिला के लुक। बाकी देखे प्रोटेक्शन का तो कोई मुकाबला नहीं है इसका, ठीक है। अब आता है ये वाला बैक कवर। अब गाइज ये आपके फोन को एक अलग लुक प्रोवाइड करता है। अब हम यहाँ पे ये नहीं कह सकते कि ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसलूसेंट है, सेमी ट्रांसपेरेंट है, ऐसा कुछ है नहीं। यहाँ पर हमें एक बैक साइड में लेदर और साथ में स्टिचेस के साथ एक अलग ही बैक कवर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। ये भी हार्ड केस तो नहीं है, ये भी हार्ड केस नहीं है, ये भी सॉफ्ट केस है, ठीक है। लेदर यहाँ पे लगाया हुआ हमें लगता है, लेकिन एक्चुअल में लेदर सिर्फ ऊपर की साइड है, नीचे ये रबर ही है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि जो रबर जो होता है वैसे प्रॉपर जो रबर है वो नहीं है, यहाँ पर हमें एक अच्छा खासा फिनिश के साथ रबर मिलता है। ऐसा नहीं कि हम इस रबर के ऊपर घिसेंगे तो रबर निकलने लग जाए, नहीं, ऐसा क्वालिटी नहीं है। ये एक्चुअल में कुछ अलग टाइप की क्वालिटी है जो कि हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रीमियम इफेक्ट देता है हमारे फ़ोन को। और देखा जाए तो ये बैक कवर कहीं ना कहीं कुछ हद तक हमारे फ़ोन को प्रोटेक्ट भी कर लेता है। एक नॉर्मल बैक केस के जिस तरीके से प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट कर लेता है वैसे ये भी कर लेता है, ठीक है। बस ये है कि एक एक्स्ट्रा अच्छा लुक हमें प्रोवाइड करवाता है, एक फ़ोन को एक प्रीमियम लुक प्रोवाइड करवाता है बैक कवर। प्रोटेक्शन की बात करें तो मैं इतना ज़्यादा नहीं बोलूँगा, हाँ डेफिनेटली सॉफ्ट केस होने की वजह से थोड़ा बहुत वाइब्रेशन को तो ये कैंसिल कर देता है, और फिर आप कौन सा अपने फ़ोन को रोज़ नीचे गिरा रहे हो, तो मतलब उस हिसाब से अगर आपको एक अच्छा लुक चाहिए तो आप इसके साथ भी जा सकते हो, लेकिन प्रोटेक्शन के मामले में पिछले बैक कवर जितना ये नहीं है। हाँ डेफिनेटली फर्स्ट वाला जो बैक कवर है ठीक है, ऐसा प्रोटेक्शन आपको इसमें भी देखने को मिलेगा और इस बैक कवर में जो प्रोटेक्शन है वो भी आपको इसमें देखने को मिलेगा, लेकिन इस बैक कवर में जो प्रोटेक्शन है वो आपको उतना आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन लुक बहुत ही तगड़ा मिलेगा। ठीक है, तो सिक्स हंड्रेड रुपीज में ये बैक कवर भी सही है। अब इसके बाद आता है ये, ये आपके कैमरा को एकदम अलग रखता है। ये जो बैक कवर है आपके कैमरा का एक पूरा पूरा सेक्शन इसमें अलग बना दिया है। ठीक है, तो इसका एक अलग ही लुक है, इसके पीछे जो प्रिंट है वो बिल्कुल अलग है। प्रोटेक्शन की बात करें तो बिल्कुल सेम है, पहले दो बैक कवर और पिछला जो हमने लेदर वाला देखा था स्टिच के साथ, उसके उसका प्रोटेक्शन, इन सबका प्रोटेक्शन ऑलमोस्ट सेम ही रहने वाला है। ठीक है, कैमरा पे आपको वो वन पॉइंट जीरो एम एम का जो ठीक एज देखने को मिलता है वो भी देखने को मिलेगा। और बाकी अगर हम बात करें कॉर्नर में कोई एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन नहीं दी गई है, जो है लुक है, इसका जो कंप्लीट लुक है वो उसी में इसमें बात है। और इसकी प्राइस भी फाइव नाइनटी नाइन रुपीज रहने वाली है। ठीक है, और प्रोटेक्शन में कोई एक्स्ट्रा डिफरेंस नहीं है, ये आपके फोन को एक अलग ही लुक ये भी प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, अब बात करें इसके आ, तो शॉक प्रूफ कंपनी बोलती है कि शॉक प्रूफ है और डेफिनेटली शॉक प्रूफ है क्योंकि सॉफ्ट केस है, लेकिन इतना नहीं जितना मैंने वो ट्रांसपेरेंट बैक कवर की बात की थी। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट बैक कवर की तरफ। तो ये है इसका एक और कलर वेरिएंट जो कि हमने पहले देखा था ब्लैक में, और ये अब हम देख सकते हैं ब्लू में। सारी चीजें बिल्कुल सेम है, यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं आने वाला। ठीक है, हम इसको आर्मर बैक कवर भी कह सकते हैं, लेकिन प्रॉपर आर्मर नहीं है। यहाँ पर आप यूज किया गया है अरामिड कार्बन फाइबर रग टीपीयू केस, जो कि बहुत तगड़ा लगता है सुनने में। बाकी कहानी बिल्कुल सेम है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर दो कलर वेरिएंट में ये भी अवेलेबल है। और बाकी अगर बात करें कि इनमें से आपको कौन सा लेना चाहिए, ठीक है, अगर मैं होता तो कौन सा लेता, तो डेफिनेटली मैं ये वाला ही लेता। ठीक है, ये जो बैक कवर है इसका ट्रांसपेरेंट भी है और इसमें प्रॉपर प्रोटेक्शन भी देखने को मिलती है। और प्राइस रेंज की अगर बात करें तो सबसे कम प्राइस भी इसी का है और प्रोटेक्शन सबसे अच्छा इसी में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है गाइज, तो सभी बैक कवर्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आपको जो भी पसंद आता है आप उसे परचेस कर सकते हैं। बाकी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।